आपका एक बार फिर से स्वागत है और अपन पशुपालन के मॉडल पेपर सोल्व कर रहे थे। आज अपना ये नौवें नंबर का मॉडल पेपर है जो कि इंपॉर्टेंट है अपने कृषि पर्यवेक्षक पशु परिचर भर्ती के लिए और जितने एग्जाम जिनमें पशुपालन पूछा जाता है। तो सबसे पहले नंबर पे अपने क्वेश्चन है, राजस्थान की कामधेनु गाय की कौन सी नस्ल कहलाती है, ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है गिर, नागौरी, कांकरेज और राठी। तो बताइए देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए राजस्थान की कामधेनु गाय की कौन सी नस्ल को कहा जाता है, राठी गाय की नस्ल है, इसको राजस्थान की कामधेनु के नाम से जाना जाता है। जो राठी नस्ल है ये कहाँ पाई जाती है, पश्चिमी राजस्थान। पश्चिमी राजस्थान मतलब आपके गंगानगर हो गया, बीकानेर हो गया, हनुमानगढ़ हो गया, इन जिलों में ये नस्ल पाई जाती है। तो आपके अच्छे से ध्यान रखना है। इसके अलावा गिर की बात करें, गिर कहाँ पाई जाती है, तो गिर पाई जाती है गुजरात के काठियावाड़ में। कहाँ पे? गिर गुजरात के काठियावाड़ में पाई जाती है। नागौरी की बात करें तो ये भारवाही नस्ल है जो कि राजस्थान के नागौर जिले में पाई जाती है। कांकरेज की बात करें तो ये गुजरात के कच्छ क्षेत्र में पाई जाती है। तो अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो अपने पास एक क्वेश्चन है, जब एक मादा बछड़ी एक नर बछड़े के साथ जन्म लेती है तो बाज मादा होती है, उसको क्या बोलते हैं, ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है रिपीट ब्रीडर, प्रीमोर्टिन, डिस्टोकिया और ब्रुसेलोसिस बीमारी। तो उसको क्या बोलते हैं, जब एक मादा बछड़ी नर बछड़े के साथ जन्म लेती है तो जो बांझ मादा होती है उसको क्या बोलते हैं अपन, प्रीमोर्टिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रीमोर्टिन। इसके अलावा डिस्टोकिया की बात करें, डिस्टोकिया क्या होता है, तो कष्टमय प्रसव है जिसमें सर्जरी से बच्चे को निकाला जाता है। ब्रुसेलोसिस बीमारी क्या है, ये ब्रुसेलोसिस बीमारी आपको ध्यान रखनी है, एक संक्रामक बीमारी है। ब्रुसेलोसिस बीमारी क्या है, एक संक्रामक बीमारी है। तो अपने पास क्वेश्चन है, क्यारिया बनाने के लिए उपयुक्त उपकरण है। क्यारिया बनाने के लिए उपयुक्त उपकरण आपको बताना है, रिजमेकर यंत्र, कल्पा यंत्र, कराहा यंत्र और नायला। तो क्यारिया किससे बनाई जाती है, रिज मेकर यंत्र से बनाया जाता है। रिज मेकर जो यंत्र होता है इसको पशुओं की सहायता से चलाया जाता है। बात करें कल्पा की, कल्पा क्या होता है, तो कल्पा देखिए जो अपना खेत है उससे क्या करते हैं अपन, निराई गुड़ाई करने के लिए या फिर जो वीड्स है उनको निकालने के लिए कल्पा यंत्र का यूज करते हैं। कराहा की बात करें, कराहा क्या होता है, तो उबड़ खाबड़ जो भूमि होती है उसको समतल करने के लिए अपन कराहा का यूज करते हैं। नायला क्या होता है, तो नायला देखिए बीज डालने का एक यंत्र है। नेक्स्ट अपने पास एक क्वेश्चन है, समूह में मद में आए पशु की पहचान के लिए उपयोग किया जाता है। समूह में मद में आए पशु की पहचान के लिए क्या उपयोग किया जाता है, बुलक, केपेन, टीजर बुल, इनमें से कोई नहीं। तो किसका उपयोग किया जाता है, समूह में मद में आए पशु की पहचान के लिए टीजर बुल का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं, टीजर बुल का। टीजर बुल क्या होता है, नसबंदी करते नर पशु होता है। क्या होता है, नसबंदी करते नर पशु। बात करें यहाँ पे केपेन की, केपेन क्या होता है, तो बदिया करते नर मुर्गा होता है। क्या होता है, बदिया करते नर मुर्गा केपेन कहलाता है। बुलक की बात करें तो बदिया करते नर पशु होता है, वो क्या कहलाता है, बुलक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, सुजाता नस्ल किसका संकरण है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिए अपने पास ऑप्शन है Holstein Friesian into Sahiwal, Brown Swiss into Lal Sindhi, Holstein Friesian into Tharparkar और जर्सी इंटू साहिवाल। तो सुजाता किसका संकरण है ये आपको बताना है। किसका संकरण है, सुजाता है अपने जर्सी इंटू साहिवाल। यहाँ पे फोर्थ नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे सुजाता, तो इससे आपको ध्यान रखना है, जय का मतलब हो गया जर्सी और से का मतलब हो गया साहिवाल। तो इससे आपको ध्यान रखना है सुजाता नस्ल किसका संकरण है, जर्सी इंटू साहिवाल जो गाय की नस्ल है इनका संकरण है सुजाता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, ऊँटनी के दूध में वसा प्रतिशत होता है। ऊँटनी का जो दूध है उसमें आपको वसा प्रतिशत बताना है। यहाँ पे ऑप्शन है तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट, पाँच पॉइंट तीन परसेंट, सात पॉइंट तीन परसेंट और चार पॉइंट दो परसेंट। तो बताइए ऊँटनी के दूध में वसा प्रतिशत कितना होता है? चार पॉइंट दो प्रतिशत। कितना होता है ऊँटनी के दूध में वसा प्रतिशत? चार पॉइंट दो प्रतिशत। इसके अलावा बात करें यहाँ पे तीन पॉइंट सात परसेंट है, ये किसमें होता है? मानव का जो दूध होता है उसमें तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट है वसा होता है। कितना? तीन पॉइंट सात पाँच परसेंट मानव के दूध में वसा होता है। इसके अलावा बात करें भैंस और जो भेड़ का दूध होता है उसमें लगभग सात पॉइंट तीन यानी सात से आठ परसेंट वसा प्रतिशत होता है भैंस और भेड़ के दूध में। कितना? सात से और आठ परसेंट। तो ये भी आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, एंथ्रेक्स नामक रोग का कारक है। एंथ्रेक्स नामक जो रोग होता है इसका आपको रोग कारक बताना है। अपने पास ऑप्शन है क्लोस्ट्रीडियम सोवियाई, बेसिलस एंथ्रेसिस, पास्चुरेला बोविसेप्टिका और क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिजेंस। तो बताइए देखिए जो एंथ्रेक्स रोग है इसका रोग कारक क्या है? इसका रोग कारक क्या हो जाएगा एंथ्रेक्स रोग का? यहाँ पे देखिए हो जाएगा अपने बेसिलस एंथ्रेसिस। आपको ध्यान रखना है एंथ्रेक्स रोग का रोग कारक क्या होता है? बेसिलस एंथ्रेसिस। अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जो क्लोस्ट्रीडियम सोवियाई है ये किसका रोग कारक है? जो लंगड़ी रोग होता है ना, लंगड़ी, उसका रोग कारक क्या है? क्लोस्ट्रीडियम सोवियाई। इसके अलावा पास्चुरेला बोविसेप्टिका है, ये किसका रोग कारक है? एच एस गलगोटू जो रोग होता है उसका रोग कारक पास्चुरेला बोविसेप्टिका है। नेक्स्ट अपने पास जो यहाँ पे देखिए रोग है क्लोस्ट्रीडियम परफिजेंस है, ये किसका रोग कारक होता है? फड़किया जो रोग होता है उसका रोग कारक क्या हो गया? क्लोस्ट्रीडियम परफिजेंस। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है भैंस के दूध का अपेक्षित घनत्व आपको बताना है कि कितना भैंस के दूध का अपेक्षित घनत्व होता है। ऑप्शन अपने पास है एक पॉइंट जीरो दो आठ से एक पॉइंट जीरो तीन जीरो। नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन है एक पॉइंट जीरो तीन जीरो से एक पॉइंट जीरो तीन दो। नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन है एक पॉइंट जीरो तीन छः, एक पॉइंट जीरो तीन सात। तो भैंस के दूध का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? एक पॉइंट जीरो तीन जीरो से एक पॉइंट जीरो तीन दो। यहाँ पे सेकंड नंबर का ऑप्शन ये राइट हो जाएगा, भैंस के दूध का अपेक्षित घनत्व। बात करें गाय के दूध का अपेक्षित घनत्व है तो कितना होता है? एक पॉइंट जीरो दो आठ से एक पॉइंट जीरो तीन जीरो। ये फर्स्ट वाला ऑप्शन है, ये गाय के दूध का अपेक्षित घनत्व हो जाएगा। इसके अलावा जो सेपरेटा दूध होता है उसका अपेक्षित घनत्व होता है एक पॉइंट जीरो तीन सात। सेपरेटा दूध क्या होता है? क्रीम निकाला हुआ जो दूध होता है उसको अपन सेपरेटा दूध बोलते हैं। तो इसका जो अपेक्षित घनत्व कितना हो जाएगा? एक पॉइंट जीरो तीन सात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है साइलेज में नमी की मात्रा होती है। साइलेज में नमी की मात्रा आपको बतानी है। ऑप्शन अपने पास है चौदह से पंद्रह परसेंट, बीस से पच्चीस परसेंट, पैंतीस से पैंतालीस परसेंट और साठ परसेंट। तो साइलेज में नमी की मात्रा कितनी होती है? साठ परसेंट। कितनी होती है? साइलेज में नमी की मात्रा साठ परसेंट होती है। हरा चारा होता है, जो संरक्षित हरा चारा होता है उसको अपन साइलेज बोलते हैं और साइलेज में साठ परसेंट नमी की होती है। बाकी बात करें हे, हे में नमी की मात्रा चौदह से पंद्रह परसेंट होती है। कितनी? हे में नमी की मात्रा चौदह से पंद्रह परसेंट होती है। सूखा जो संरक्षित चारा होता है उसको अपन हे बोलते हैं, जिसमें चौदह से पंद्रह परसेंट नमी होती है। अपने पास एक क्वेश्चन है, खारे पानी में डेयरी बर्तन धोने हेतु काम में लिया जाने वाला पदार्थ है। यानी खारे पानी में डेयरी के बर्तन धोने हैं तो उसके लिए कौन सा पदार्थ काम लेंगे ये आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है क्षारीय शोधक, अम्लीय शोधक, जटिल फास्फेट और आर्द्रण कारक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
जटिल फास्फेट है, ये काम लेंगे अपन खारे पानी में डेयरी बर्तन धोने के लिए। इसके अलावा बात करें सारी शोधक की, तो सारी शोधक किसमें यूज होता है? सारी अशुद्धियों को दूर करने में सारी शोधक यूज होता है, और अम्लीय जो अशुद्धियां होती है उनको दूर करने में अम्लीय शोधक यूज होता है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, दूध में विकसित अम्लता होती है। दूध में विकसित अम्लता आपको बतानी है। ऑप्शन अपने पास है जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह, जीरो पॉइंट सात पाँच से जीरो पॉइंट नौ पाँच, जीरो पॉइंट तीन सात से जीरो पॉइंट तीन दो। तो दूध में विकसित अम्लता कितनी होती है? जीरो पॉइंट तीन दो। यहाँ पे फोर्थ नंबर का ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। इसके अलावा आपसे पूछ ले दूध में प्राकृतिक अम्लता कितनी होती है, तो जीरो पॉइंट एक चार से जीरो पॉइंट एक छह है, ये दूध में प्राकृतिक अम्लता होती है। दही में आपसे अम्लता पूछ ले तो दही में अम्लता कितनी होती है? जीरो पॉइंट सात पाँच से जीरो पॉइंट नौ पाँच है, वो दही में अम्लता होती है। तो इनको आपको अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे अपने पास क्वेश्चन है, पशुओं में सींग रोधन हेतु उपयुक्त उपकरण है। पशुओं में सींग रोधन करने हेतु जो उपकरण यूज लेते हैं वो आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है बर्डिजो यंत्र, डिहोनर यंत्र, लेक्टोमीटर यंत्र और ब्यूटायरोमीटर यंत्र। तो पशुओं में सींग रोधन हेतु किस यंत्र का अपन यूज लेते हैं, किसका लेते हैं? डीहोनर जो यंत्र होता है इसका अपन यूज लेते हैं पशुओं में सींग रोधन हेतु। इसके अलावा जो बर्डिजो है, बर्डिजो यंत्र का किसमें यूज लेते हैं? बर्डिजो कास्टेटर यंत्र होता है, इसका अपन यूज लेते हैं बधियाकरण करने में। किसमें? बधियाकरण करने में अपन बर्डिजो कास्टेटर यंत्र का यूज लेते हैं। लेक्टोमीटर की बात करें तो दूध का अपेक्षित जो घनत्व होता है वो लेक्टोमीटर यंत्र से अपन ज्ञात करते हैं। ब्यूटायरोमीटर यंत्र की बात करें तो वसा परीक्षण के लिए ब्यूटायरोमीटर यंत्र का यूज लेते हैं। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, टैगिंग किसमें प्रचलित है? टैगिंग बताना है आपको किसमें प्रचलित है, गाय, भैंस, भेड़, मुर्गी। तो टैगिंग किसमें प्रचलित है? टैगिंग आपको ध्यान रखना है, टैगिंग पक्षियों या मुर्गियों में प्रचलित है। किसमें प्रचलित है? टैगिंग का यूज अपन मुर्गियों में करते हैं या फिर पक्षियों में करते हैं। इसके अलावा गाय और भैंस में क्या करते हैं? तो गाय और भैंस में क्या करते हैं अपन? टैटूइंग या ब्रांडिंग करते हैं। क्या करते हैं? टैटूइंग या ब्रांडिंग गाय और भैंस में करते हैं। भेड़ में क्या करते हैं? भेड़ में पेंटिंग करते हैं। भेड़ में क्या करते हैं? पेंटिंग करते हैं। अपने पास क्वेश्चन है, ब्राउन स्विस व कर्ण स्विस किसकी नस्लें हैं? आपको बताना है कि ब्राउन स्विस और कर्ण स्विस है ये किसकी नस्लें हैं? भैंस की, बकरी की, भेड़ की, गाय की। तो ये किसकी नस्लें हैं? ये गाय की नस्लें हैं। आपको ध्यान रखना है, ब्राउन स्विस तो विदेशी नस्ल है और कर्ण स्विस ये क्या है? कर्ण स्विस गाय की संकर नस्ल है। तो दोनों को अच्छे से ध्यान रखिएगा, ब्राउन स्विस और कर्ण स्विस है ये गाय की नस्लें हैं। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, आर्थिक दृष्टि से कौन सा रोग अधिक खतरनाक है? यहाँ पे रोग के नाम दे रखे हैं, इनमें से कौन सा रोग आर्थिक दृष्टि से सबसे खतरनाक है? आफरा, अतिसार, जहरवाद और थनैला। तो कौन सा रोग है वो सबसे खतरनाक है? तो देखिए आर्थिक दृष्टि से सबसे खतरनाक रोग थनैला रोग है। कौन सा रोग है? थनैला रोग है, जिसमें क्या हो जाता है? दूध पतला हो जाता है और छिचड़े पड़ जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, आर्थिक दृष्टि से खतरनाक रोग थनैला रोग है। पास एक क्वेश्चन है, कब्ज के लिए कौन सा तेल काम में लेते हैं वो आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास है अरंडी, सरसों, आंवला, नारियल। कब्ज के लिए कौन सा तेल काम में लेते हैं? कब्ज के लिए अरंडी का तेल काम में लेते हैं। इसके अलावा सरसों का तेल है वो मालिश करने के लिए काम में लेते हैं। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, बकरी की वह नस्ल जो शहरों में पाली जाती है, जमुनापुरी, बीटल, टोंगनवर्ग, बर्बरी। तो कौन सी नस्ल है जो शहरों में पाली जाती है? बर्बरी जो नस्ल है वो शहरों में बांधकर पालने योग्य बकरी की नस्ल है, जिसे अपन सिटी गोट के नाम से भी जानते हैं। तो अपने पास एक क्वेश्चन है, किस रोग में बिना लक्षण प्रकट किए पशुओं की अचानक मृत्यु हो जाती है? ऐसा कौन सा रोग है जिसमें पशु कोई भी लक्षण प्रकट नहीं करता और अचानक मर जाता है? एंथ्रेक्स, माता, गलघोटू, लंगड़ी रोग। तो कौन सा रोग है?
एंथ्रेक्स जो रोग है इसमें पशु बिना लक्षण प्रकट किए मर जाता है। माता रोग की बात करें तो इसको रीडर पेस्ट भी बोलते हैं, जिसमें क्या होता है, पशु में मुंह, नाक और मलाशय से क्या ब्लड बहता है। नेक्स्ट बात करें लंगड़ी रोग की, तो लंगड़ी रोग में क्या होता है, लंगड़ी रोग में पशु लंगड़ाकर चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, दही में प्रोटीन प्रतिशत होता है, ये आपको बताना है। एक पॉइंट तीन परसेंट, दो पॉइंट सात परसेंट, तीन पॉइंट पाँच परसेंट और चार पॉइंट दो परसेंट। तो बताइए देखिए जो दही होता है उसमें प्रोटीन प्रतिशत कितना होता है, तीन पॉइंट पाँच परसेंट है दही में प्रोटीन होता है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो ये हो गया आज के अपने क्वेश्चन। बाकी और क्वेश्चन आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट चेक करिएगा, वहां से आप देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।